open से या distance से कह लो कि beard कैसे करें actually इस वीडियो का जो title है और जो thumbnail जो आप कूपर से दिख रहा है कि open से या distance से beard कैसे करें actually ये heading ही गलत है क्योंकि कोई भी professional degree ध्यान दीजेगा कोई भी professional degree it is not just about beard कोई भी professional degree कभी भी open या distance mode से होता ही नहीं है तो as far as beard concerned है beard भी open और distance mode से नहीं होता है लेकिन फिर question उठता है कि वो क्या है जो लोग अकसर कहते हैं कि अच्छा प्राइवेट से कर लें beard प्राइवेट से कर लें actually प्राइवेट से beard जैसे कोई चीज होती ही नहीं है सरकारी रूप से सरकारी माननेता जिस चीज को सरकार माननेता दे ठीक है वो open और distance से नहीं होता है ये एक अलग मुद्दा है ये एक अलग मुद्दा है कि मैं कल को एक प्राइवेट कॉलेज खोल लूँ और उस प्राइवेट कॉलेज में क्या हो कि students का enrollment हो जाए वो beard में admission ले ले और उसके बाद क्या करूँ कि मैं उनसे कुछ पैसा ले लूँ और उनका जो attendance होता है वो मैं mark कर दूँ attendance दे देने के कारण इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो course open से हो गया try to understand colleges में मैंने क्या कि एक illegal provision बना दिया कि आपका admission कर लिया attendance लगा दिया, marks दे दिया, सब कुछ हो रहा है उसके लिए मुझे कुछ पैसे मिल गया है लेकिन इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो सही हो गया और इसी चीज़ को दस अलग अलग private colleges ने copy कर रखा है अपने अपने business को बढ़ाने के लिए तो पहला चीज तो ये private से होता नहीं है तो अगर कहीं कोई private से हो रहा है तो वो already illegal है वो अलग बात है कि अच्छे खासे लोगों ने कर रखा चसर बहुत सारे लोगों ने कर रखा या कर रहा है इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो गलत चीज justify हो गया पहला चीज दूसरा चीज लेकिन उसके बाद भी आपने देखा होगा कि open ये distance से beard करने का provision आपको इगनू में दिखाई देगा जैसे इगनू अगर मैं इंडिया के सबसे largest open distance university अगर मैं इगनू का example ले लू तो फिर साथ में अगर डेली में आप रहते हैं तो जामिया करवाती है open से अगर जामिया का मैं example ले लू तो फिर वो क्या है वो लोग जो open से distance से beard होता है वो basically सब के लिए नहीं है ठीक है वो open से distance से beard सब के लिए नहीं होता है अगर आपने सिर्फ graduation कर रखा है सिर्फ post graduation कर रखा है PhD कर रखा है कुछ भी कर रखा है और इस video lecture को आप देख रहे हैं तो आप eligible नहीं है वो जो distance वाला beard का criteria होता है उसमें केवल और केवल वो लोग eligible होत अब NCT recognized course face to face mode में क्या है एक तो जिसे Delhi में अगर आप में इसे कोई Delhi में कहोगा तो वहाँ पर एक NPTT करके course होता है फिर JBT करके course होता है तो इस तरह के जो courses होते हैं और उत्तर प्रदिस में इस course को हम कहते हैं BTC बाद में उसको हम DLA कहने लगे diploma in elementary education जो class 12 के बाद होता है तो ऐसे लोगों को ये advantage होता है कि वो कल को distance से beat कर सकते हैं क्योंकि उनकी training face to face mode में already हो चुकी है जो सिर्फ theoretical aspect course का बचा रहता है वो university क्या करती है कि distance mode में complete करा देती है अच्छा इसमें वो लोग भी eligible होते हैं जिनको 2 साल से या उससे उपर teacher training का experience हो for example teacher training के कहा रहा हूँ sorry मतल जिसे माली जिए बहुत सैसे teachers होते हैं जिए schools वेगरा में पढ़ा रहे होते हैं लेकिन उनको इस beat की degree नहीं होती है वो लोग तब eligible होंगे distance से करने के लिए जिस private संस्था में वो पढ़ा रहे होंगे अगर वो संस्था लिखित में लिख कर आपको माननेता दे कि हां इनके पास हमारे यहां साल भर दो साल का teaching experience है इन्होंने हमारे संस्था हमारे स्कूल में पढ़ाया है तब जाके आप distance से beat के लिए apply करने के लिए eligible हो जाते हैं और जाते जाते इसमें मैं एक चीज़ और add कर दूँ अगर आप IGNU या जामिया यहां से आप distance से apply करने को सोच रहे ह कि इसमें ऐसा नहीं है कि form फिल कर दिया और जैसे open universities में होता admission हो गया इसमें क्या होगा कि बकाइदा entrance exam conduct होता है तो पहला चीज तो आपके पास face to face mode में NCT recognized teacher training certificate होना चाहिए इसका मतलब यह होना चाहिए JBT, NPPTT या फिर BTC, DLA, इस तरह के courses आपने पहले ही से कर रखा हो face to face mode में नहीं कर रखा है तो साल से दो साल का आपके पास कम से कम teacher का experience हो, school आपको लिखित में, return में आपको दे, तब जाके आप distance से apply करने के लिए eligible हो जाते हैं, और बाकी का जो लोग कहते हैं private से कर लें, देखिए I think 2000 से उपर students के साथ मैं career counseling के regarding interact कर चुका हूँ, and अच्छे अच्छे खासे मेरे courses आते हैं, जो B.A. enters exam के related लोग prepare करते हैं, in fact seated के exam के courses आते हैं, लोग prepare करते हैं, आपको मैं बता हूँ, देखिए बहुत से उत्तर प्रदेश में से बहुत से colleges हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, हर्याना में बहुत से colleges हैं, मेरट की एक बहुत famous university है, जहा basically आप वहाँ पैसा दे दे तो, पैसे पर आपका attendance लगा लेते हैं, इसका मतलब यह नहीं हुआ कि वो legal हो गया, तो वो अला private से उस तरीके का beard, I don't understand कि अगर आपको private job चीए तो फिर वो बहुत ज़दा appreciated नहीं है कि आप उस तरह के beard के courses समझा के join करो, otherwise distance से यही होता है, और बाकी क्यों कोई भी और degree, beard का, या distance mode में नहीं होता है, क्योंकि कोई भी professional degree कभी भी distance mode में नहीं मिलती है, legal तरीके से, thank you and God bless you, best wishes.